हेलो दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर दिनेश और आज Physicsify में हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं कि रेत पर चलना इतना मुश्किल क्यों होता है। भाई रेत पे हम गाड़ी चलाना या रेत पे साइकिल चलाना, बाइक चलाना इतना मुश्किल क्यों होता है, जबकि रोड पे तो इतना आराम से चल जाते हैं। हम रोड पे चलते हैं तो इतना आराम आराम से भाग भाग भी सकते हैं, दौड़ भी सकते हैं, लेकिन जब रेत पे हम चलेंगे या कीचड़ में चलेंगे तो हम इतनी आराम से हम चल नहीं पाते। ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा होता है फोर्स ऑफ फ्रिक्शन की वजह से। हम किसी भी सरफेस के ऊपर जब चलते हैं या कोई चीज़ रखते हैं तो जैसे अभी मैंने ज़मीन पे पाँव रखा तो मेरे पाँव और ज़मीन के बीच में एक फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है। तो जैसे मैं रेत के ऊपर पाँव रखता हूँ तो क्या होता है कि रेत के और मेरे पैर के बीच में फोर्स ऑफ फ्रिक्शन बहुत कम है, रेत अपनी जगह से हट जाता है, तो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन वहाँ पे कम होता है, इसलिए वहाँ पे मैं इतना आराम से नहीं चल पाता। हमारी गाड़ी भी नहीं चल पाती, बाइक भी नहीं चल पाती, साइकिल भी नहीं चल पाती। क्यों? क्योंकि वहाँ रेत के बीच में और हमारे टायर या हमारे पाँव के बीच में फोर्स ऑफ फ्रिक्शन कम है, इसलिए रेत पर चलना मुश्किल है, रेत पर गाड़ी चलाना बहुत मुश्किल है। ये वही फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है जिसकी वजह से हमारी गाड़ियों के टायर्स जो है घिस जाते हैं, साइकिल के टायर घिस जाते हैं, बाइक के टायर घिस जाते हैं, हमारी चप्पलें भी घिस जाती हैं। ये वही फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है, लेकिन ये एक नेसेसरी इविल है कि अगर फोर्स ऑफ फ्रिक्शन नहीं होगा तो हम चल भी नहीं पाएंगे, हमारी गाड़ियां भी रोड पे चल नहीं पाएंगी अगर फोर्स ऑफ फ्रिक्शन ना हो तो। सो, तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग था, छोटा सा था कि रेत पे चलना या कीचड़ में चलना, पानी में चलना इतना मुश्किल क्यों होता है? Because of very low force of friction. तो एक नए कॉन्सेप्ट के साथ हम फिर से आपसे मिलेंगे। अगर आपके पास भी ऐसा कोई कॉन्सेप्ट है तो और जो आप हमारे साथ डिस्कस करना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के हम बता सकते हैं। हम आपके साथ वीडियो के थ्रू उस कॉन्सेप्ट को डिस्कस करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो एक नए व्लॉग के साथ, एक नई वीडियो के साथ, एक नए कॉन्सेप्ट के साथ फिर से आपसे मिलेंगे। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए और हाँ, हमारे वीडियोज़ को शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Take care, bye bye.